शुरू में ही ये बात कह रही हूं कि आज की वीडियो को स्किप किये बगएर दिखिएगा क्योंकि ये बहुत इंपोर्टन्ट होने वाली है उन लोगों के लिए जिन लोगों की हेर ग्रोथ रुप चुकी है या जिन लोगों को हेर फॉल बहुत शदीद किसम का हो रहा है य आज की वीडियो में आज की वीडियो में डी आई वाई हेर सीरम आप लगों के लिए लेकर आई हूं सबसे पहले ये बता दू के वह बालों की टिप्स में अपलाई नहीं करना वह सिरफ स्कैल्प में अपलाई करना है जो के घर पर ही बना कर आप इजीली नेचरल वे में उसे यूज कर सकते हैं और बिना किसी साइड एफेक्ट के उससे भरपूर किसम के फाइदे भी उठा सकते हैं ऐसा डी आई वाई हैर सीरम आप लोगों के लिए लेकर आई हों कि जिसे चार से छे दफा ही आप अपने सर की स्कैल्प में अपलाई करोगे ना तो हैर फोल को तो क्विकली कंट्रोल करेगा ही करेगा लेकिन साथ में सर की जड़ो में एक मा तक में सल सल यूज करोगे ना तो सर की जड़ों से ही न्यू बाल उगना स्टार्ट हो जाएंगे और यहां पर लाइव आप लोग देख सकते हो यह डेर मा का रजल्ट है और इतनी क्विकली बेबी हेर्स निकलना स्टार्ट हो चुके हैं और वो कितनी क्विकली ग्रोथ करें तो फाइनली यह रहा वो डी आइवाई हेर सीरम जिसे घर पर ही नैचरल इंग्रीडियंट से बना कर क्विकली इससे फाइदा उठाया जा सकता है अपने सर की स्कैल्प में सिरफ इसे हमन लेकिन उसे पहले डी आइवाई हेर सीरम घर पर कैसे बना सकते हैं इसमें कौन-कौन सी चीजे एड करकी से बनाया जा सकता है वो तरीका देख लेते हैं और इसे अप्लाय कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देती हूं तो चले वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे प और यह है मेथी दाना मेथी दाना मैं इसमें अड़् करूंगी वो भी भर कर चोटा चाय वाला चमच नहीं डालना थोड़ी कम अमांट में ही करके इसको हलका हलके थोड़ी थोड़ी देर बाद वक्फे वक्फे से मिक्स करते जाना है और इसको अच्छी तरा पकान इतना पकाना है कि पक कर 2-3 टेबल स्पून ये पानी रह जाए और इसे स्टेन कर लेना है अब यहां पर सीरम को बनाना स्टार्ट करते हैं क्योंकि वो वो चीजें हमारे पास अवेलेबल हो चुकी है जो कि सीरम में एड होंगी छोटा चाय वाला चमच तू टेबल स्पून मारकिट वाला ऐलोवेरा जैल लेंगे इसे पहले मिक्स अब कर लेंगे और उसके बाद जो क्लाउंजी और मेति दाने का पानी पकाया था गौन वन-न टेबल स्पून करके अड करते जाएंगे और इसको मिक्स अब करते जाएंगे यकदम एक साथह एड नहीं करना क्यूं तेबल स्पून आड़ करेंगे और फिर इसको mix-up करेंगे और इसकी consistency का यहाँ पर देहान रखना है कि इतनी ठिक भी नहीं होनी चाहिए कि जब इसे apply करें और apply ही ना हो scalp में इसलिए थोड़ी रनी consistency में करने के लिए इसमें more 1 tablespoon पानी जो पकाया था वो भी आड़ करेंगे और चावलो का पानी भी इसमें 1 tablespoon और आड़ करके इसको mix up करेंगे अब इसके बाद जो पका हुआ पानी बच गया था 1 tablespoon वो भी मैं इसमें add कर लूँगी और इसके बाद मजीद इसमें मैं चावलो का पानी वन टेबल स्पून और अड़ करूंगी टोटल मैंने जितनी भी अमाउंट पानी की और अलोवेरा जेल की इसमें डाली है जिसे इस तरह की कंसिस्टेंसी में यह आ चुका है मैं सक्रीन पर साथ में मैंचिन कर दूँगी अच्छे से इसकी मिक्सिंग करने के बाद अब यहां पर लास्ट इंग्रीडियंट मैं इसमें एड़ करने वाली हूँ और इसे अपने सर की स्कैल पे इसका मसाज करें और इतने मैजिकल रिजल्ट आप लोगं को अपने हेर्स में नजर आएंगे तो खेर यहां पर अच्छे से मिक्सिंग करने के बाद सीरम बनकर राड़ी हो चुका है और इसकी कंसिस्टेंसी देखें अगर आप अपनी मरजी से थोड़ी और रनी कंसिस्टेंसी में करना चाते हैं तो इसमें और डिटॉक्स वाटर जब पकाया था वो आड़ कर सकते हैं क्योंकि इसमें कोई भी ऐसी चीज़े एड ही नहीं की गई और इसे बना कर फ्रिज में रखना है इसमें जतनी भी चीज़े एड की हैं वो हेर्स के लिए इतनी बेनिफिशल है कि इतने मैजिकल रिजल्ट वो आप लोगों को देगी हेर्स में होने बहुत सी प्रॉबलम को यह हेर्स सीरम ट्रीट करेगा इस हेर्स सीरम को अपलाए करने का जो तरीका है नहाने के फोरण बाद अपने गीले बालों में दो ड्रॉप भर कर यह सीरम ले और अपने सर की स्कैल्प में इसे अच्छे से अपलाए कर लें कोई भी जगा छूट ना जाए और अच्छे से लगाने के बाद अपने सर का कुछ ही सेकंड मसाच करें ताके अगर कोई जगा स्किप हो भी गई हो तो ये सीरम अच्छे से वहां पर अपलाए हो जाए आप चाहें तो डुपर के साथ भी इसके अप्लिकेशन कर सकते हैं जैसे आप लोग ओ। अपने सर की स्कैल्प प्लाए कर सकते हैं और लगाने के बाद कौम करें ताके अच्छे से ये पूरे बालों में पैल जाए कहने का मतलब ये है कि डेली भी अगर आप इसके अप्लिकेशन करना चाहें तो कर सकते हैं क्योंकि ये फाइदा ही देता चला जाएगा इसके कोई नुकसान नहीं होंगे इस DIY हेट सीरम को लगाने के बाद जरूरत ही नहीं है बालों को दुबारा वोश करने की दो दिन बात या तीन दिन बात जिस तरह रगलो रोटी में आप अपने बालों को वोश करते हैं वोश करने से पहले दो गिंटे पहले आपने बालों में ऑईलिंग करें और उसके बाद वोश करें वोश करने के बाद हलके गीले वट बालों में अगेली सीरम को अपलाई करने क्योंकि इसके तो कोई side fact है ही नहीं इस DIY hair serum को apply करने के बाद naturally तोर पर बालों को dry होने दे कोई भी blow dryer से बालों को dry करने की जरूरत ही नहीं है और कोशिश करें कि वो shampoo conditioner या hair mask जो भी आप use कर रहे हैं उसमें बहुत से बहुत mild से ingredients हों जो के बालों के लिए नुकसानदार ना हों इस DIY hair serum को मसलसल अपनी hair care routine में add रखें जैसे ही आप इसे मसलसल एक माह तक use करोगे ना एक माह के बाद new baby hairs निकलना start हो जाएंगे इसे दो माह, तीन माह, चार माह जितनी देर तक चाहें आप इसे अपनी hair care routine में add कर सकते हैं क्योंकि इसके तो कोई side fact है ही नहीं 100% घर की natural चीजों से बनाया गया ये DIY hair serum है हर एच के लोग इसे use कर सकते हैं 8-10 साल के बच्चों को भी इसे लगाया जा सकता है और अगर आप लोग चाहिए तो अपने बालों की tips में भी इसे लगा सकते हैं लेकिन कोशिश ये करें के इसे सिर्फ scalp में ही apply करें यहां तक तो बात होगी घर के बनाय हुए DIY hair serum की लेकिन अब मैं आपको बताती हूँ के online order करके मैंने कौन सा सीर्म मंगवा कर यूज किया था IQ organic hair serum इसके result भी अच्छे हैं लेकिन इसके जो result है वो बहुत बहुत slow मिलते हैं यानि कि अगर एक bottle आप पूरी use कर लोगे तो आप इसके result नहीं मिलेंगे एक bottle order करने के बाद मैंने इनकी दूसरी bottle भी मंगवा कर यूज की एक पूरी मैंने यूज की तो मुझे इसके result नहीं मिले लेकिन जब मैंने दूसरी bottle को इतना यूज किया तो तब मुझे इसके result मिले और इसके result फिर मुझे बहुत अच्छे मिले यह hair fall को कंट्रोल करता है सेर में ड्रेंडरॉफ को कंट्रोल करता है hair loss को कंट्रोल करता है इस serum के result भी अच्छे हैं लेकिन यह काफी कोस्री पढ़ जाता है क्योंकि जब एक के बाद बूसरी bottle और फिर उसके बाद तीसरी bottle भी मैंने मंगवा कर यूज की तो बजट से काफी उपर चला जाता है काम खैर इनोंने अब पैकिंग चेंज कर दी है पिंक कलर में अब यह सीरम दिखता है अंदर से और इसकी पैकिंग भी अब चेंज है पहले यह बिलू कलर की बॉटल में था और अब अंदर से सीरम जो है वो पिंक कलर में है पिक्टर में उसकी साथ में यहाँ पर अटेच कर दूँगी स्क्रीन शूट लेकर साथ में प्राइस भी मैंशन होगी वो भी मैं अटेच कर दूँगी जिन लोगों ने online order करके मंगवाना है वो वहां से मंगवा सकते हैं उनके page का link मैं नीचे description box में लगा दूँगी लेकिन जो लोग budget में रहते हुए घर पर ही quickly result हासल करना चाहते हैं तो वो घर पर ही DIY HRC नम बना कर इसे लगा सकते हैं इसे यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसके result बहुत ही quickly मिलते हैं अब जैसा कि मैंने online order करके यूज़ करके देख लिया घर का भी बनाया हुआ मैंने यूज़ करके देख लिया इसने मुझे quickly result दिया इसकी निस्वत इसलिए हाला कि मैं इसे sale में बाई करती रही हूँ जब भी IQ organic वालों की sale लगती थी तो तब ही मैं सीरम बाई कर लेती थी तो यह के जो इन्होंने पैकिंग चेंज की है फ़र्मूला सेम वही है लेकिन सिरफ पैकिंग चेंज है बाकी हरचीज वही है तो जो लोग फर्ट कर सकते हैं वह यह खरीच सकते हैं ओर बहुत बशील जरूर कीजा है कुई कि इसलते ही मीरे वीडियो इस ड बाईय हर सीरम के ऊपर जिन लोगों कोई बी क्वेस्टिन होगा वो नीजे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं अपनी द्वा में याद रखेगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अला हाफीज